चार साल की मीरा जब किसी शादी में गई, तब उन्हें शादी का कॉन्सेप्ट इतना फैसिनेटिंग लगा कि उन्होंने अपनी माँ से पूछा कि उनका हस्बैंड कौन होगा। उनकी माँ ने मज़ाक में Krishna जी की मूर्ति की तरफ़ इशारा कर दिया। मीरा ने उसी दिन से Krishna जी को अपना मान लिया था, क्योंकि उनकी प्रेम भक्ति कोई समझ ना पाया और उनकी शादी करा दी गई भोजराज से। हर जगह से इतना विरोध सहने के बाद मीरा ने तुलसीदास जी के सजेशन से ये फैसला लिया कि वो अपना पूरा जीवन द्वारका में बिताएँगी। और जब उनकी फैमिली उन्हें ढूंढते हुए द्वारका पहुँची तो उन्हें मिली मीरा जी की साड़ी लिपटी हुई Krishna जी की मूर्ति से।